हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में ये देखिए प्यारा सा खूबसूरत sweater, जिसमें नीचे आधी दूर तक प्लेन है, उसके ऊपर ये डिज़ाइन है और उसके ऊपर ये हमारी दूसरे कलर है। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन। इस डिज़ाइन का वीडियो जो है वो अपलोड है। मैं इस डिज़ाइन का ग्राफ दे, देती हूँ। उस ग्राफ की हेल्प से भी आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। और इस sweater के ऊपर ये देखिए, मैंने ये कंगूरे वाला बॉर्डर बनाया है। बहुत ही खूबसूरत और ये बॉर्डर हमारा बना है। तो आज के वीडियो में हम इस बॉर्डर को बनाना सीखेंगे, गले पे जो बना है वो हमारा कैसे बनेगा। तो उस बॉर्डर को बनाना सीखने से पहले हम इस डिज़ाइन का ग्राफ देखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन का ग्राफ है। इस ग्राफ के हेल्प से भी आप इस ऊपर बनी हुई डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो आइए इस गले हुए बने हुए कंगूरे डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, पार्ट वन में हमने इसे डिज़ाइन को बनाना सीख लिया था, नीचे कितने फंदे रखने हैं और कैसे ये बनाना है। तो ये मेरा जो है ये आगे का पल्ला है। और इसके बाद ये देखिए, ये मेरी स्लीव्स है आस्तीन, और इसमें मैंने ये देखिए बटन पट्टी बनाई है। जब मेरी ये डिज़ाइन पूरी हो गई है तो पांच फंदे बढ़ा करके मैंने बटन पट्टी बनाई है, क्योंकि मैं पीछे से एक साइड से इस sweater को खुला रखूँगी, तो जो छोटे बच्चों को पहनाने में बहुत ही आसानी होती है। और इसी तरह से ये देखिए हमारा जो है वो पीछे का पल्ला है और इसमें मैंने फंदे को नहीं बढ़ाया है। ये पांच फंदे की मैंने यहाँ भी उल्टे उल्टे की ये बटन पट्टी बनाई। ये देखिए, इन चारों पल्लों को बनाने के बाद एक आस्तीन, फिर एक पल्ला आगे का, फिर दूसरी आस्तीन और पीछे का पल्ला, इन सारे फंदों को हमें एक सिलाई पे करना है। ये देखिए, इन चारों पल्लों को मैंने ये एक सिलाई पे कर लिया है। अब यहाँ पे हमारे 95 फंदे हैं, तो इसमें मैं थोड़ी थोड़ी दूर पे पांच फंदों को घटा दूंगी और 90 फंदे यहाँ पे गले पे रखूँगी। और इन सारे फंदों को जोड़ने के बाद यहाँ हम छः सिलाइयाँ, तीन सिलाई सीधी और तीन सिलाई उल्टी प्लेन बनाएंगे। पूरा sweater हमारा टेन नंबर की सिलाई से बना है। अब यहाँ से हम इलेवन नंबर की सिलाई से बनाएंगे। तो ये छः सिलाइयाँ बना करके फिर आप दिखाते हैं। लेकिन इस छः सिलाइयों को बिनने के पहले ये जो हमारा जोड़ है, ये ब्लू कलर, जहाँ से ये मेरे तीन फंदे मुड्ढे के घटे हैं, इनको यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई कर लेंगे। फिर ये दूसरे पल्ले में इन दोनों पल्लों को इस तरह से यहाँ से मिलाते हुए यहाँ हम सिलाई कर लेंगे, तो हमारी गले की फिटिंग बहुत ये अच्छी आती है। फिर यहाँ मैंने थोड़े थोड़े ऊन को रखा है यहाँ पे, तो यहाँ से यहाँ, जहाँ ये मैंने घटाया है मुट्ठे को तीन फंदे, वहाँ तक ये पूरी हम सिलाई करेंगे। और फिर हम सिलाई करने के बाद छः सिलाइयाँ इलेवन नंबर की सिलाई से बनाएंगे। तो तीन सिलाई हम सीधी बनाएंगे और तीन सिलाइयाँ उल्टी। तो हम आपको बनाकर फिर दिखाते हैं। ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये सिलाई भी कर ली है सब पल्लों की, और उसके बाद ये गले पे ये छः सिलाइयाँ मैंने इलेवन नंबर से बना ली है। अब मैं बताती हूँ इसके आगे क्या करना है। तो इसके बाद हमें पहले फंदे को ऐसे स्लिप कर लीजिए या पिन लीजिए। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक और एक इन दो फंदों का एक करेंगे। तो देखिए जाली से फंदे हमारे बढ़ गए और यहाँ दो फंदों का एक। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इसे हम बार बार रिपीट करेंगे और एक और एक इन दो फंदों का हम एक करेंगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदों का एक। इस तरह से इस पूरी रो को हम बनाएंगे। धागे को अपनी तरफ करना है और इन दो फंदों को हमें सीधा बनाना है। तो इस तरह से हमारी ये जाली बनती जाएगी और इस पूरी रो को हम बना करके फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए, जब हम लास्ट में आएंगे तो धागे को अपनी तरफ करेंगे, इन दो फंदों का एक करेंगे और एक मेरा बचा है इसे भी हम सीधा बना लेंगे। अब हम यहाँ से बैक साइड पे आ जाएंगे और बैक साइड से इन सारे फंदों को हमें फिर उल्टा उल्टा ही बनाना है। ये देखिए, ये जो जाली वाला फंदा है ये भी हम उल्टा बनाएंगे और ये एक जो उल्टा दिख रहा है इसे भी उल्टा। तो इस तरह से इन सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बीनते हुए इस पूरी रो को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, बैक साइड से मैंने पूरा बना लिया उल्टा उल्टा। तो ये इस तरह से बीच में हमारी ये जाली दिखने लगी है। अब यहाँ से हम दो सिलाई सीधी और दो सिलाई उल्टी, चार सिलाइयाँ प्लेन बनाएंगे और फिर आपको दिखाते हैं उसके बाद क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने दो सिलाई सीधी और दो सिलाई उल्टी, चार सिलाइयाँ मैंने बना करके कंप्लीट कर ली है। और अब इन फंदों को हमें बंद करना है। तो आप जैसे भी बंद करना चाहती हूँ। और यहाँ पे मैंने ग्यारह नंबर से ये गले का बॉर्डर बनाया है और दस नंबर से मैं फंदों को बंद करूँगी। थोड़ा ढीला ढीला बंद करना है। आप ग्यारह नंबर से धीरे धीरे बंद करिए, ढीला ढीला, और या दस नंबर से इन सारे फंदों को हमें बंद कर देना है। तो हमारी ये गले की फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो इस तरह से हम सारे फंदों को बंद करेंगे और उसके बाद मैं इसकी सिलाई करना बताऊंगी।
ये देखिए इस तरह से बंद करते जाना है। ये देखिए इन सारे फंदों को मैंने बंद कर लिया है। अब हम बैक साइड पे आ जाएंगे और ये देखिए इसे ऐसे बंद रख देंगे। यहाँ जहाँ मैंने पट्टी गले की शुरू की थी वहीं पे ला के मिलाएंगे तो ये देखिए बिल्कुल ये हमारा कंगूरे वाला बॉर्डर आ जाएगा। अब सुई में धागे को डाल करके हम यहाँ पे बिल्कुल इस तरह से और अब हम इसकी सिलाई करेंगे। जहाँ से मैंने गले की फंदे को स्टार्ट किया था मिला करके सारे sweater को, वहीं पे ही हमें ला करके इसको और फिर सिलाई करनी है। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए गले में ये सिलाई करने के बाद मैंने नीचे आस्तीन और नीचे ये साइड की भी सिलाई कर ली है, तो हमारा sweater इस तरह से दिख रहा है। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.